हिमाचल प्रदेश में आगामी पंचायती और विधानसभा चुनाव में महिला मोर्चा विशेष भूमिका निभाएगा। महिला मोर्चा की बैठक नाहन में आयोजित हुई, जिसमें बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप और बीजेपी महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्षा विशेष रूप से मौजूद रहीं। बैठक में महिला मोर्चा की कार्यकर्ताओं ने आगामी चुनावों को लेकर रणनीति तैयार की। प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने कहा कि प्रदेश में किसी भी तरह के चुनाव हों, उसमें महिला मोर्चा की विशेष भूमिका रहती है। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव 2018 और लोकसभा चुनाव 2019 में महिला मोर्चा ने विशेष भूमिका निभाई है, जिसकी बदौलत प्रदेश में बड़ी जीत पार्टी को मिली थी। कश्यप ने कहा कि कोरोना काल के दौरान महिला मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने सेवा कार्य करते हुए 50 लाख से भी अधिक मास्क आए और इसे प्रदेश भर में लोगों में वितरित किया। महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष रश्मि सूद ने बताया कि महिला मोर्चा ने अपने जन आंदोलन कार्यक्रम के तहत हर बूथ पर 20 महिलाओं को जोड़ने का लक्ष्य रखा है और यह कार्य आगामी 30 अक्टूबर तक पूरे प्रदेश में पूरा हो जाएगा। उन्होंने कहा कि आगामी विधानसभा चुनाव 2022 और पंचायती चुनाव में महिला मोर्चा किस तरीके से काम करेगी, उस पर भी मोर्चा रणनीति तैयार कर रहा है। PLTV news bureau report, Nahan.